आज के अनुपमा एपिसोड में वनराज और लीला अनुपमा और अनुच की शादी में शामिल होने से इंकार करते हैं। वे हस मुख की जित से नाराज होकर गुस्से से घर में बैठे हैं। डॉली आती है और लीला और वनराज को उनके साथ जाने के लिए तैयार होने के लिए कहती है लेकिन वे ऐसा करने से मना कर देते हैं अपनी पूरी इमानदारी के साथ डॉली लीला और वनराज से उसकी बातों को सुनने और उसके लिए सहमत होने का अनुरोध करती है तभी समर, तोशू, किंजल और पाखी प्रकट होते हैं और लीला और वनराज को अनुपमा और अनुच की शादी में शामिल होने के लिए कहते हैं समर वनराज से कहता है कि वह वनराज से आखिरी चीच चाहता है और भविश्य में आगे कुछ भी नहीं मांगेगा जब बच्चे आखों में आस लिये खड़े होते हैं तो लीला और वनराज लाचारी में जवरा बंद करते हुए चुपचाब बैठ जाते हैं हसमुक के साथ जो हुआ उसके बाद क्या लीला और वनराज अनुपमा की शादी में शामिल होंगे अपनी राए कमेंट सेक्षन में पोस्ट करें